जब कोई व्यक्ति भीतर डूबता है तो अनुभव तो सबको समान होता है भीतर की शून्यता का, उस शून्यता में अवतरित हो रही पूर्णता का, सत्य का, चैतन्य का, आनंद का, जो भी हम नाम दें, ब्रह्म का, आत्मा का। लेकिन एक्सप्रेशन बिल्कुल भिन्न भिन्न होते हैं कि उस व्यक्ति का व्यक्तित्व किस प्रकार का है, उसकी रुचि रुझान कैसी है, उसकी एक्सप्रेशन की कला कितनी विकसित है। एक उदाहरण से समझें। एक गाँव के कुछ लोग पहली बार किसी पर्वतीय स्थल पर घूमने गए। उस मित्र समूह में एक पेंटर है, एक गायक है, एक इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिक का एक्सपर्ट है, एक व्यक्ति कहानीकार है, एक कविता लिखने वाला है और एक व्यक्ति में इस प्रकार के कोई गुण नहीं है, कोई कलात्मक रचनात्मक कला उसे नहीं आती और एक व्यक्ति उनमें गूँगा है। यह समूह उस पर्वतीय स्थल पर गया, सबने खूब एंजॉय किया वहाँ पर। जब वे वापस लौट के आए तो गाँव के लोगों ने उनसे पूछा कि आपने वहाँ क्या देखा, क्या सुना, कुछ बताइए, कैसा लगा। हिल स्टेशन क्या होती है गाँव में और कोई जानता ही नहीं था। कहते हैं वहाँ बड़ी ठंडक थी, क्या वास्तव में थी? उन सब लोगों ने अलग-अलग ढंग से उत्तर दिए। जो गीतकार था उसने एक सुंदर कविता उस पर्वतीय निर्जन स्थल पर बनाई थी, उसने वह कविता सुनाई। सब लोग बड़े अभिभूत हुए, बड़ी खूबसूरत कविता थी। जो व्यक्ति कहानीकार था उसने वहां के किस्से सुनाए। निश्चित रूप से उसके किस्से सुनाने का ढंग बड़ा मनोरंजक था, क्योंकि ये कला उसको ऑलरेडी आती है। जो संगीतकार था, वाद्य यंत्र बजाता था, उसने वाद्य बजाकर बताया वहाँ कैसे नदी कल कल करके बहती थी, हवाएँ जब चलती थी तो ऊँचे देवदार के वृक्षों से कैसी सरसराहट की आवाज़ पैदा होती थी, उसने वो आवाज़ पैदा कर करके बताई। वहाँ कुछ दूसरे प्रकार के पंछी थे जो गाँव में नहीं पाए जाते, उनकी आवाज़ कैसी थी वो उसने अपने वाद्य यंत्र से निकाल के बताई। उसकी अभिव्यक्ति की कला और भिन्न थी, सबसे अलग थी। जो व्यक्ति गूँगा था वो तो कुछ बोल नहीं सकता था, उसने इशारों से कुछ समझाने की कोशिश की। ऐसे देखो तो सभी लोगों ने अपने अपने ढंग से इशारे ही किए थे। जो लोग पर्वतीय स्थल पर कभी नहीं गए उनके लिए कविता भी कुछ समझ में तो आई नहीं, कहानी से भी कुछ समझ में नहीं आया।
संगीतकार के ढंग से भी समझ में नहीं आया। आप खुद सोचो, जो चीज़ हमने नहीं जानी, नहीं देखी, नहीं कभी पहचानी, उसके बारे में हमें कोई किसी भी तरीके से बताए, हम जो भी अनुमान लगाएँगे वो बड़ा भूल चूक भरा होगा। और यह देखकर कि सारे लोग समझ नहीं पा रहे हैं या मिसअंडरस्टैंडिंग कर रहे हैं, ये जो वाद्ययंत्र से आवाज़ निकाली जा रही है एग्जैक्टली वैसी तो नहीं है, कहीं ये लोग इसी को ना समझ लें कि ये सच है। तो एक व्यक्ति मौन रह गया, चुप ही रह गया। उसने कहा मैं कुछ भी कहूँगा तो मुश्किल खड़ी होगी, कुछ का कुछ समझ रहे हैं ऑलरेडी, इतना कंफ्यूजन ऑलरेडी हो चुका है एक कहानीकार की वजह से, एक कवि की वजह से, एक संगीतकार की वजह से। अब मैं कुछ और कहूँगा और भी गलतफहमियाँ उत्पन्न हो जाएँगे। वहाँ वाद विवाद होने लगा कि इनमें से कौन सही है कौन गलत है। वो सब लोग कह रहे थे हम सभी सही हैं, कोई गलत नहीं है। गाँव के लोग उनका ऐसे कैसे नहीं, कहाँ वो वाद्य यंत्र बजा रहा है, कहाँ आप एक किस्सा सुना रहे हो, कहाँ वो एक कविता सुना रहे हैं, कोई आपस में मैचिंग ही नहीं है। और ये गूँगा आदमी उंगलियों के इशारे से कुछ कुछ बता रहा है, कोई मैचिंग नहीं है। आप लोग के बीच में बड़ा मत मतांतर है, मतभेद है। सुनने वाले की दृष्टि से बड़ा मतभेद हो गया। बताने वाले एक ही बात बता रहे थे और इनका वाद विवाद देखकर एक आदमी चुप ही रह गया, अब कुछ भी नहीं बोलना इनसे। और जिस व्यक्ति को कोई कला नहीं आती थी वो भी चुप रह गया, क्योंकि वो क्या कहे, उसको भाषा भी अच्छी बहुत नहीं आती थी, ना वो कविता लिख सकता था, ना कहानी कह सकता था, ना संगीतकार था। उस समूह में एक नर्तक भी था, उसने नृत्य करके बताया तो और भी मुश्किल था। नृत्य की भाव भंगिमाओं में उसने बताया कि कैसा सूर्योदय हो रहा था, ऐसा अपने गाँव से कभी नहीं देखा गया, कैसे रंग बिरंगे बादल थे। वो उस ग्रुप के जितने लोग थे वे आपस में तो एक दूसरे की बात समझ रहे थे कि ठीक बता रहे हैं, लेकिन गाँव के जो लोग थे वो कहने लगे तो हद हो गई, ये नृत्य करके कुछ कुछ इशारे कर रहा है, कुछ भाव भंगिमाएँ बना रहे हैं, इससे तो कोई मैचिंग ही नहीं है बाकी की अन्य लोगों के वक्तव्यों की।
क्यों आपसे ये कहानी कह रहा हूँ? क्योंकि ऐसा ही कुछ होता है जब कोई अंतरतम में डूबता है, ध्यानस्थ होता है, समाधिस्थ होता है। यदि उसके पास पहले से ही कोई अभिव्यक्ति की कला है तो वो उस ढंग से अभिव्यक्त करने का प्रयास करेगा। ऐसे लोग सैकड़ों में एक होते हैं। अगर सौ आदमी ब्रह्मानंद को जानते हैं तो मुश्किल से एक व्यक्ति पलट कर आएगा और लौट के गाँव के लोगों को बताने की कोशिश करेगा। निन्यानवे प्रतिशत तो इस बात को देखकर कि कोई हमारी बात सुनने वाला नहीं, समझने वाला नहीं, झंझट और खड़ी होंगी, बात विवाद खड़े हो जाएँगे, कुछ लाभ नहीं, वे चुपचाप रह जाएँगे या वहाँ लौट कर ही नहीं आएँगे। उनको वो जगह इतनी अच्छी लगी, अब कौन वापस लौट के उस गाँव में जाए, वो वहीं निवास करने लगेंगे। उन्हें याद भी ना आएगी कि कोई दूसरे लोग भी हैं और उनको इस सुंदर जगह के बारे में कुछ नहीं मालूम और उनको खबर करें, ऐसा ख्याल ही नहीं आएगा। ऐसे बहुत कम लोग हैं जिनके हृदय में दूसरों के प्रति भावना होती है मदद पहुंचाने की, अधिकांश लोगों के हृदय में नहीं होती। तो वो करुणावान लोग ही वापस लौटेंगे, तो उनकी गिनती ही बहुत छोटी है, एक प्रतिशत। और अगर उन्होंने पहले ही अभिव्यक्ति की कला में कुशलता हासिल की है तो वे कुछ समझाने की, बताने की कोशिश कर पाएँगे, अन्यथा नहीं कर पाएँगे। अब ये नहीं हो सकता कि कोई वहाँ से लौट के वापस अपने गाँव आके नए सिरे से कवि बनने की कोशिश करे, ऐसा नहीं हो सकता। अगर वो पहले से ही कवि था तो सहज रूप से काव्य उससे झरने लगेगा, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि अब वो आके कविता लिखने की कोशिश करे। वो तो जन्मजात काव्य का गुण होता है, कोशिश करने से नहीं आता। कोई वक्ता है, समझाने की कला में निष्णात है, वो अपने ढंग से समझाने की कोशिश करेगा, पर यह नहीं हो सकता कि वहाँ से कोई लौट के आके अब कॉलेज और यूनिवर्सिटी पढ़ने जाए और आधुनिक भाषा में कैसे समझाई जाए कोई चीज़, ये संभव नहीं है। वो समय बीत चुका, तो थोड़ा सा ही समय है। बुद्धत्व के बाद जो लोग लौट के आते हैं उनके पास बहुत थोड़ा सा काल बचा है। उस काल में वे कोई नई कला विकसित नहीं कर सकते, वो समय तो बीत चुका।
अब जो उनको आता है पहले से, वे उसी में कुछ एक्सप्रेस करने की कोशिश कर सकते हैं। तो मुश्किल से एक प्रतिशत लोग उस सुंदर जगह से वापस लौटेंगे। निन्यानवे प्रतिशत तो भूल गए गाँव के लोगों को। वो जो एक प्रतिशत आए हैं, वो अपने पुराने अभिव्यक्ति की कला के अनुसार अपने ढंग से व्यक्त करेंगे। निश्चित रूप से कोई बड़ी सफलता नहीं मिलती, क्योंकि वो जिस लोग की बात बता रहे हैं, इस संसार के लोग वहाँ की कोई बात नहीं समझ पाते। इसमें उनकी भी गलती नहीं है, उनकी कोई भूल चूक नहीं है, उन्होंने वो बात जानी ही नहीं। उसके बारे में कैसा भी वर्णन करो, उनकी तो पकड़ में कुछ नहीं आता। तो ये भी समझ में आता है कि इनकी भी कोई गलती नहीं है, और भीतर से करुणा का भाव भी है कि मैं कुछ बता दूँ, शायद कोई वहाँ चलने को तैयार हो जाए कि कौन सी जगह घूम के आए आप, हम भी चलते हैं। तो ऐसा यदा कदा ही होता है। लाखों लोगों से बात करो तो शायद कोई इक्का दुक्का तैयार होता है कि आपके कहने से तो हमें समझ में नहीं आया, लेकिन आपके परिश्रम को देखकर ऐसा लगता है कि ज़रूर आप कोई बहुत महत्वपूर्ण अनुभव करके आए हैं, चलिए हम भी आपके संग उस जगह चलते हैं। लाखों में कोई एक ऐसा कहता है, उसी की खातिर इतनी मेहनत की जाती है। बौद्ध धर्म में दो शब्दों का उपयोग किया जाता है, अरहत और बोधिसत्व। अरहत वे हैं जो अपने आनंद में डूब गए, मगन हो गए, लीन हो गए, दुनिया को भूल गए। संसार को उनके बारे में पता भी नहीं चलता। तो जितने बुद्ध पुरुषों के बारे में हमें सूचनाएँ हैं इतिहास की, उससे कम से कम सौ गुने ज़्यादा लोग बुद्धत्व को प्राप्त हुए हैं। लेकिन उनकी हमको कोई खबर नहीं मिलेगी, क्योंकि उन्होंने कभी लौट के कुछ बताया नहीं। वो चुप ही रह गए, यह देखकर कि कोई बात कही नहीं जा सकती, और उनके भीतर वैसी भावना भी नहीं थी कुछ कहने की, बताने की। बोधिसत्व उन्हें कहते हैं जो वापस लौट कर आए, जिनके भीतर करुणा की भावना थी। याद रखना, यह करुणा की भावना भी पहले विकसित हो गई है तो रहेगी, बाद में विकसित नहीं होगी। जैसे मैंने आपसे कहा कि काव्य लिखना या कहानी लिखना या संगीतकार होना कि नर्तक होना, ये चीज़ें पहले से हो चुकी हैं, भूमिका बन चुकी है। उसके बाद कोई विशेष अनुभव हुआ है तो आप अपने ढंग से उसको व्यक्त करेंगे, अन्यथा नहीं करेंगे।
तो करुणा की भावना भी अगर पहले से विकसित हुई है, धीरे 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 जैसे जैसे हम शांत होते चले गए, ध्यान में डूबना सीखते चले गए और हमारे भीतर करुणा का भाव, मैत्री भाव भी विकसित हुआ कि काश जो मैं जानता हूँ वह दूसरों को बताऊँ, ऐसा भाव विकसित हुआ तो जाकर हम बोधिसत्व बनेंगे। तो ये बात बाद में तय नहीं हो सकती कि हम बोधिसत्व होंगे कि नहीं होंगे। वो हमारे पूरे जीवनचर्या से, इस जन्म की कहानी से, शायद पिछले जन्मों की कहानी का भी उसमें योगदान है। अगर हमारा टाइप वैसा था कि हम जो जानते थे हम दूसरों को बताने की कोशिश करते थे, हमें कुछ अच्छा लगा हम सबको बताने की कोशिश करते थे, शेयर करने की भावना थी, अगर वैसा हमारा हृदय विकसित हुआ है तो ही हम बोधिसत्व होंगे, अन्यथा बोधिसत्व नहीं होंगे। ये चीज़ बाद में नहीं हो सकती। तो लंबी श्रृंखला उसकी चली आ रही हो, उस प्रकार की हृदय की भावनाएँ विकसित हुई हो तो ही होगी, अन्यथा नहीं होगी। भगवान बुद्ध ने बहुत जोर दिया अपने भिक्षुओं को कि जैसे जैसे तुम ध्यान की साधना करो वैसे वैसे मंगल भावना से भी भरो, करुणा भावना से भी भरो, दोनों चीजों को एक साथ साधो। इनका बड़ा जोर था कि समाधि और करुणा दोनों साथ साथ बढ़ें ताकि बहुत लोग बोधिसत्व बन सकें। हम ऐसा नहीं सोच सकते कि अभी तो हमको खुद को ही नहीं मिला पूर्ण ज्ञान, जब हो जाएगा पूर्ण ज्ञान तब देखेंगे। नहीं, फिर तब देखने का मौका नहीं है, फिर करुणा भाव फिर विकसित नहीं होगा। अगर वो पैरेलल साथ साथ ही विकसित होता चला गया तो अंत में जाके उस जब समाधि की पूर्ण खिलावट होगी तो करुणा की भी खिलावट हो जाएगी। वो पहले से सब तैयार होना चाहिए, प्रोसेस चलती रहना चाहिए। तो भगवान बुद्ध का बड़ा जोर था कि अगर जगत का कल्याण करना है तो बहुत से ऐसे लोग तैयार हों जो बोधिसत्व बने, सिर्फ अरहत होकर ना रुक जाएँ, सिर्फ अपने आनंद से, अपने स्वार्थ से, अपने आत्मज्ञान से सारोकार ना हो, दूसरों का भी ख्याल जिनको बना हो। बहुत मुश्किल है। और विशेषकर जब हम देखते हैं किस प्रकार के ज्ञानियों के साथ जगत ने कैसा दुर्व्यवहार किया, मामला और मुश्किल हो जाता है। किसी को जहर पिलाया गया, किसी को सूली पर लटकाया गया, किसी के हाथ पैर काट डाले गए। न जाने जगत के लोगों ने क्या क्या किया। और वे सिर्फ हमको बता रहे थे कि उन्होंने परमानंद को पा लिया है और तुम भी पा सकते हो। इन लोगों को बड़ी चोट लगी। ये बात ही हजम नहीं होती कि कोई हमसे आगे है कि कहीं और पहुंच गया, जो चीज़ हम नहीं जानते उसने वो जान लिया। ये बात हमारे अहंकार को चोट पहुंचाती है। ज्ञानी जनों के जीवन का इतिहास देखकर करुणा भाव और भी खत्म हो जाता है कि कौन इस संसार के लोगों से झंझट मोल ले। धन्यवाद देना तो छोड़ो, ये तो नाराज होते हैं, बुरी तरह से प्रतिशोध लेते हैं। लेकिन जिन लोगों ने करुणा की भावना को शुरुआत से ही साधा है, अपनी साधना के एक अनिवार्य हिस्सा उसे बनाया है, वे लोग निश्चित रूप से बोधिसत्व होते हैं। और संसार के इस गलत व्यवहार को देखने के बावजूद भी अपनी तरफ से पूरी कोशिश करते हैं कि शायद कुछ दे पाएं, शायद वो शायद जुड़ा ही रहेगा, क्योंकि बड़ा मुश्किल है, क्योंकि देना सिर्फ आपके हाथ में नहीं है, लेने वाला कोई तैयार हो तब। और उन लेने वालों को कहाँ ढूंढो, कैसे ढूंढो, बहुत मुश्किल।